हाई एवरिवन तो आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं मेटलर्जी जो चैप्टर है केमिस्ट्री का उसका वन शॉट रिविजिन तो मैं आपको रिड्यूस्ट स्लेबस के अकोर्डिंग हर एक टॉपिक को समझाऊंगा अच्छे से एक्स्प्लेन करूँगा ओके और स्ट से पहले आपका इसमें अक्रेंस ऑफ मेटल सा रहा है और इसमें क्या होता है वह आपको मालूम होना चाहिए तो जैसे कि हमें पता है जितने भी हमारे मेटल्स एक्जिस्ट करते हैं उसमें मोस्ट अब दा मेटल्स रियक्टिव होते हैं ठीक है रियक्टिव नेचर होते है तो वो हमें free state में नहीं मिलते हैं वो हमें combined state में मिलते हैं combined state में अगर हम वो मिलते हैं तो वो कैसे मिलेंगे वो oxides की form में मिलेंगे carbonates की form में मिलेंगे hyalides की form में मिलेंगे sulfides की form में मिलेंगे sulfates की form में मिलेंगे और साथ ही उसमें जो है mud, clay, sand, stone यह सब भी mix होता है ठीक है तो हम कह सकते हैं वो impure form में हमें मिलते हैं किसमें मिलते हैं impure form में और यह most of the metals के साथ है ठीक है अब जो हमारे reactivity series होती है reactivity series में क्या होता है कि हमारे metals इस तरीके से arrange हैं कि जो उपर वाले metals है वो ज़्यादा electro positive in nature है और अगर मैं बात करूँ नीचे वाले metals वो less electro positive है ठीक है तो जो ज़्यादा electro positive होंगे वो electro negative के साथ जो है वो मिलकर एक compound बनाएंगे तो जैसे कि हम एक्जामपल ले सकते हैं sodium और potassium तो यह ओकर करते हैं mainly as your chlorides और calcium और magnesium जो है वो ओकर करते हैं as your carbonates, aluminium as its oxide और zinc, lead, copper, mercury और silver यह हमें sulphide के रूप में मिलते हैं तो आपके syllabus में जो है main ores के नाम पूछे है एक तो aluminium एक zinc और एक iron तो aluminium का जो और है वो बोक्साइट है AL2O3.2H2O इसका formula है और दूसरा है cryolite इसका formula है NA3ALF6 इसके बाद जो zinc है zinc का जो हमारा ores है zinc blend और इसका formula है ZNS और दूसरा है calamine और इसका formula है zinc carbonate ZNCO3 और फिर iron मतलब Fe तो इसका ores है red hematite और इसका formula है Fe2O3 और इसका दूसरा ores है brown hematite जिसका formula है 2Fe2O3.3H2O इसके अंदर आपको फिर mineral और और की definition आपको पढ़नी है सबसे पहले हम बात करते हैं metallurgy की देखो आपके कोश्च आपके paper में kemsi की भी आ सकता है कि free state में जो है कौन से metals हमें मिलते हैं तो gold और platinum gold and platinum दो ऐसे metal हैं जो हमें free state में या फिर अपनी native state में मिलते हैं क्यों मिलते हैं क्योंकि इनकी जो reactivity होती है वह बहुत ही low होती है ओके less reactive metals होते हैं फिर बात करते हैं यहां पर metallurgy की तो metallurgy क्या है so metallurgy एक process है जिससे हम metals को extract करते हैं उसके और से ठीक है और वह भी pure form में तो उसको हम metallurgy कहते हैं तो यहां पर definition लिखी हुई है the process used for the extraction of metals in their pure form from their ores is referred to as metallurgy okay metallurgy में होता क्या है metallurgy में production होता है और purification होता है metals का और alloys का manufacture होता है फिर बात करते हैं minerals की तो minerals क्या होते हैं minerals होते हैं हमारी naturally occurring compounds of metals which are generally mixed with other matter such as soil sand limestone and rocks are known as minerals okay इसके बाद हमें पढ़ना है और तो ores क्या होते हैं वो देख लेते हैं उससे पहले हम यहां पर कुछ हमारे terms हैं जैसे कि gang है तो gang को हम matrix भी बोलते हैं तो यह क्या होती है यह हमारी earthly impurities होती है जिसके अंदर silica present होता है silica का formula si o2 होता है mud present होता है okay और यह जो है और के साथ associate होता है तो इसी को बोलते हैं हम gang या फिर matrix अब ओर क्या होते हैं तो ऐसे minerals जिसमें से हम metals को extract कर सकते हैं ठीक है metals को produce कर सकते हैं और वो भी बहुत कम post पर और बिल्कुल कम effort लगा कर तो उसी को हम बोलते हैं okay those minerals from which the metals are extracted commercially at a comparatively low cost and with minimum effort are cold ores फिर इसके बाद एक term है आपर flux तो flux एक substance है जो add किया जाता है furnace में to remove the gang तो gang हमारी impurities थी इसको remove करने के लिए flux को add करते हैं flux जो है वो gang के साथ add होता है और एक नया compound बना लेता है जिसको हम बोलते है slag slag क्या होता है fusible product होता है जब gang और flux दोनों मिलते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं gang हमारा sleeka था SiO2 flux यहाँ पर CaCO3 calcium carbonate है दोनों ने मिलकर slag बनाया और जो की formula है CaSiO3 और plus में carbon dioxide फिर एक टर्म यहाँ पर है smelting smelting क्या होता है smelting is the process of reducing the roasted oxide ore and removing the gang with the help of an appropriate flux added with the ore तो और के साथ flux को add किया जाता है जिससे कि हम gang को remove कर पाएं मतलब impurities को remove कर पाएं और यह process होता है oxide मतलब roasted oxide को reduce करने का roasted का मतलब होता है oxygen की presence में जब reaction होता है फिर हम बात करते हैं यह oxide ore को reduce करता है metals में उनकी molten condition में molten मतलब हम कह सकते हैं गरम या फिर वह पिघला हुआ ठीक है फिर steps क्या होते हैं extraction में मतलब एक ore हमने लिया और उससे metal तक जो process होता है उसमें क्या क्या steps होते हैं तो सबसे पहले ore लिया फिर उसकी crushing और grinding हुई फिर उसके बाद concentration हुआ concentration में आपके यह method है चार method एक तो gravity separation एक फ्रोथ flotation एक magnetic separation और chemical method या फिर leaching यह आपके exam में मतलब आपको completely या फिर इसमें detail में नहीं जाना है बस आपको इनके नाम पता होने चाहिए एक roasting और calcination होता है फिर फिर उसके बाद reduction होता है reduction भी दो तरीके से होता है एक तो chemical reduction और एक electrolytic reduction मतलब यूज करेंगे उसमें anode cathode हमारे दो electrode होंगे और फिर हम reduction जो है वो कराएंगे उसके बाद refining होती है refining के बाद हमें pure metal मिल जाता है ठीक है इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यह सब आपके syllabus में नहीं आ रहा है इस बार ओके तो इसमें आपको detail में जाने की ज़्यादा जरूरत नहीं है इसके बाद हम चलते हैं next topic जो कि है हमारा बेयर्स प्रोसेस तो बेयर्स प्रोसेस आपके exam में आ रहा है तो इसको ध्यान से देख लेना ओके और अच्छे से उसको पढ़के जाना तो यह सब टॉपिक्स आपके इस बार लिमस में नहीं है ठीक है तो यहाँ से हमें पढ़ना है aluminium तो aluminium के और क्या-क्या होते हैं सबसे 203.2H2O फिर इसका दूसरा और है cryolite इसका chemical name है sodium aluminium fluoride और formula है इसका na3Alf6 फिर एक इसका और है corundum तो यहाँ पर है anhydrous aluminium oxide और इसका formula है Al2O3 यह जादा important नहीं है ठीक है starting के दो जो है वो जादा important और सबसे जादा important है bauxite ठीक है तो चलते हैं iron के और क्या है वो यहाँ पर देख लो आप iron के और इनके chemical names और इनके formula हो ले ठीक है red hematite anhydrous ferric oxide होता है formula होता है F2O3 so brown hematite का जो chemical name है hydrated ferric oxide और formula है 2F2O3.3H2O magnetite इसका chemical name है triferic cataroxide formula है F3O4 और फिर है iron pyrites chemical name iron disulfide formula F2S2 और last में है side right chemical name है ferrous carbonate और formula है FeCO3 iron carbonate ठीक है और इसके बाद हम देख सकते हैं यहाँ पर ores of zinc तो zinc blend होता है जिसका formula होता है ZNS zinc sulfide इसको बुलाते हैं और एक होता है zinc kite जिसको हम बोलते है zinc oxide ZNO chemical formula इसका और calamine जो है chemical name है zinc carbonate और formula है इसका ZNCO3 अब आपको इसमें aluminium के बारे में पढ़ना है तो aluminium से related यहाँ पर कुछ important points है वो देख लेते हैं symbol होता है AL color होता है silvery white metal specific gravity होती है 2.2 electronic configuration होता है 2,8,3 क्योंकि इसका atomic number होता है 13 valency होती है इसकी 3 relative atomic mass होता है 27 और position periodic table में इसकी है period number 3 और group इसका है 3rd A या फिर हम बोल सकते है 13 जो है इसका group है फिर इसकी discovery जो है वो 1825 में हुई orsted ने की थी और यह most abundant metal है सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला metal है अर्थी crust में और यह एक reactive metal है तो यह free nature में नहीं मिलेगा तो इसको हमें extract करना पड़ेगा यह अपनी oxides की form में मिलेगा ठीक है तो एक हमारे scientist थे hole and herald इन्होंने 1885 में एक extraction of aluminum के लिए process develop किया फिर यहाँ पर हम देख सकते हैं तो इन्होंने use किया कौन से वाला और Al2O3.2H2O hydrated aluminum oxide जिसका नाम है bauxite तो bauxite ore को use किया और इससे वह क्या करेंगे aluminum को extract करेंगे तो यहाँ पर हम देख लेते हैं इसके लिए use किया गया है यहाँ पर बेयर्स process कौन सा process बेयर्स process तो बेयर्स process में क्या क्या steps है वह बहुत ही important है इसको ध्यान से देखना सबसे पहले bauxite को grind किया जाएगा finally मतलब उसका जो है powdery form में उसको बनाया जाएगा फिर उसको heat किया जाएगा जो भी impurities है volatile impurities वो remove हो जाएगी और उसके बाद heat किया जाएगा pressure under pressure with concentrated caustic soda solution 2 से 8 hours के लिए और temperature कितना रहेगा 140 degree Celsius से 150 degree Celsius तो यहाँ पर यह जो पहली reaction है यह आपके लिए काफी important है अल्टी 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 डॉट टुएच टूओ प्लस टू एन ए ओएच इसी को caustic soda बोला है और यह देगा हमें टू एन एल ओटू प्लस में 3 एच टू ओ तो वोकसाइड डिजोल होगा और वो sodium meta-aluminate तो एन ए एन ए एलो टू का इसका formula जो है chemical नेम क्या है इसका इसका जो chemical formula है या फिर chemical name है वो क्या होगा sodium meta-aluminate sodium meta-aluminate और फिर यहां पर जो insoluble impurities है वो यहीं पर रह जाएंगी और उसको हम बुलाते हैं red mud red mud में क्या क्या consist होता है ferric oxide sand और यह filtration से remove हो जाते हैं फिर हम क्या करेंगे sodium meta-aluminate को water के साथ जो है हम dilute करेंगे और cool करेंगे 50 degree celsius तक and it gets hydrolyzed to give aluminum hydroxide as a precipitate तो यहां पर हमें एक precipitate मिलेगा ALOH whole thrice ठीक है इस form में तो यहां पर जो reaction है वो यह है sodium meta-aluminate Naal O2 plus 2H2O और यहां पर हमें reaction मिलेगा sodium hydroxide plus aluminum hydroxide hydroxide और यह precipitate है अब इस precipitate को हम heat करेंगे 1000 degree celsius तक तो यहां पर हमें मिलेगा AL2O3 plus 3H2O और इसी को हम बोलते हैं AL2O3 को ही alumina क्या बोलते हैं alumina Aluminium oxide को reduce करेंगे और इसके लिए हम जो reducing agent लेंगे वो carbon हो सकता है ठीक है carbon monoxide हो सकता है और hydrogen हो सकता है फिर electrolytic reduction जो है वो choose किया जाता है as the method of reducing alumina तो यहां तक हमारा alumina जो है वो बन जाता है फिर हमें aluminium बनाने के लिए या फिर हमें metal जो चाहिए उसके लिए हम electrolytic reduction का use करेंगे ओके तो हम चलते हैं इसके बाद electrolytic reduction के लिए और यहां पर जो process का नाम है वो आपको याद रखना है और इसको अच्छे से पढ़ना भी है तो इसका नाम में है whole heralds process ओके तो इसका नाम है whole heralds process तो इसमें क्या होगा इसमें आपको electrolytic cell लेना है ठीक है rectangular iron tank है और जिसमें slopping bottom है slopping bottom of the tank facilitates the removal of the molten aluminium slopping मतलब जिससे की अच्छे से flow हो जाए ठीक है slop okay inclined way में जो बना हुआ है फिर जो tank है उसमें एक gas carbon की lining है electrolyte क्या यूज किया है it is the mixture of molten alumina 20% molten alumina 60% cryolite का भी मैंने आपको formula बताया था उपर and floor spar है 20% floor spar है powdered cork जो है वो sprinkle किया जाएगा electrolyte के surface के उपर temperature 950 degree celsius रहेगा और voltage जो है वो 5 to 6 volts रहेगी यह low voltage जो है वो यूज की जाती है किसलिए जिससे की decomposition ना हो जाए दो अलग-अलग elements में या फिर दो अलग-अलग components में break हो जाता है तो उस है यहाँ पर cathode है minus में और यहाँ पर plus में जो है anode है जो की हमारी graphite यहाँ पर use की है carbon graphite यहाँ पर carbon की lining जो है वो cathode की की गई है electrolyte इसके अंदर है और यहाँ पर tap है tap hole for aluminium यहाँ से aluminium को इकटा किया जाएगा ठीक है collect किया जाएगा फिर यहाँ पर reaction है तो पहला reaction है cryolite तो na3al f6 इसमें जो reaction होगा वो यह होगा 3 na positive plus al3 positive plus 6 f negative तो यहाँ पर सब sodium के ions बन जाएंगे aluminium के ions बन जाएंगे और यहाँ पर fluorine के ions बन जाएंगे फिर नीचे है floor spar इसका formula होता है caf2 मतलब calcium fluoride तो इसका जो यहाँ पर reaction बनने वाला है वो भी आप ध्यान से देख लेना ca2 positive plus 2 f negative और फिर यहाँ पर alumina al2o3 तो यह टूटेगा 2 al3 positive plus 3 o2 negative positive ions जो बनते हैं solution में वो कौन-कौन से है na positive ca2 positive al3 positive और negative ions जो है वो हमारे f negative और o2 negative मतलब fluorine और oxygen के बनेंगे aluminium जो है वो electrochemical series में नीचे है तो वो preferentially discharge होगा cathode पर while oxygen जो है वो anode पर होगा तो electrochemical series में जो नीचे होता है वो discharge होता है सबसे पहले उपर वालों से ठीक है तो जो positive वाले है वो negative की तरफ जाएंगे और जो negative वाले है वो positive की तरफ जाएंगे इसके बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं तो cathode पर जो reaction होगा aluminum यहाँ पर जो है वो collect हो जाएगा तो al3 positive प्लस 12 electron जो है वो add कि गए तो यहाँ पर हमें 4al मिल जाएंगे मतलब aluminum के 4 atom मिल जाएंगे फिर anode तो anode जो है वो हमने thick road of graphite यूज की है और यहाँ पर कौन collect होगा oxygen तो 602 negative minus 12 electron तो यहाँ पर हमें 6 oxygen के atom मिल जाएंगे फिर यहाँ पर जो यह 6 oxygen के atom है यह 333 में break ओकर हमें 302 दे देंगे okay anode जो है वो oxidize होता है 2 carbon monoxide ठीक है carbon monoxide हमें मिलता है फिर वो बाद में carbon monoxide जो है इसकी वज़ा से oxygen की वज़ा से जो की एनोड पर evolve होती है तो इसलिए इसको time to time हमें replace करना पड़ता है ओके फिर यहाँ पर इतनी important चीज़े नहीं है तो यहाँ पर note दिया हुआ है अगर आपके exam में आए कि cryolite का use क्यों प्या है तो यहाँ पर सीधा answer हो जाएगा कि कि यह conductivity को enhance करता है floor spar and cryolite यह दोनों act करते है as a solvent किसके लिए electrolytic mixture के लिए और यह conductivity को increase करते है ओके फिर यहाँ पर powdered coke जो हमने sprinkle किया था electrolyte के surface पे वो किसलिए use होता है तो वो reduce करता है heat loss by radiation और वो prevent करता है burning of anode ठीक है इसके बाद आपका यहाँ पर hoops process नहीं आ रहा है पेपर में इसके बाद आपको जो है इसमें ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना है ठीक है इस वाले part में aluminum में तो आपको यहाँ पर यह flow chart दिख रहा है इससे भी आप समझ सकते हैं सबसे पहले आपको और लेना है कौन सा और लेना है bauxite formula क्या होता है al2o3.2h2 हो फिर यहाँ पर concentration करेंगे हम naoh का use करेंगे ठीक है जिससे हम al2o3 मतलब aluminum जो है वो हम find करेंगे या फिर हम कैसकते हैं उसको form करेंगे तो यहाँ पर तीन reactions होते हैं वो तीनों आपको याद करने हैं बहुत ही important है सबस कितना है 140 degree celsius से 150 degree celsius तो हमें मिलने वाला है sodium meta-aluminate naalo2 plus में 3h2o फिर sodium meta-aluminate और water दोनों react करेंगे 50 degree celsius में और हमें sodium hydroxide मिल जाएगा प्लस में aluminum hydroxide मिल जाएगा और यह precipitate होता है फिर हम इसको जो है 100 degree celsius तक जो है temperature में reaction करेंगे इसका और हमें मिल जाएगा al2o3 जिसको हम alumina कहते हैं plus 3h2o फिर हम इसका electrolytic reduction करेंगे इसमें हम use करने वाले हैं hole and heralds process ओके यहाँ पर जो ratio होने वाला है electrolyte का फिर इसके बाद हम reaction use करेंगे electrolytic reduction का और इसमें हम reduce करेंगे alumina को aluminium के लिए ठीक है तो यहाँ पर जो electrolyte use होंगे वो alumina cryolite और floors पार और ratio देख लो यहाँ पर कितना ratio है 1 ratio 3 ratio 1 ठीक है तो यहाँ पर दो reaction निकलेंगे क्या होगा aluminium जो है वो क्या होगा क्योंकि वह पॉजिटिव आयन से तो यहाँ पर जाएंगे तो यहां पर carbon के साथ oxygen मिलके carbon dioxide बन जाएगी ठीक है फिर आप यहाँ पर देख सकते है प्यूरिफिकेशन के लिए भी दो यहाँ पर reaction यूज कियो है तो इसको भी आप देख सकते हैं वैसे यह paper में नहीं आ रहा है ठीक है तो cathode पर al3 positive प्लस 3 electron तो यहां पर al मिल जाएगा anode पर al और 3 electron लूज करने के बाद al3 positive मिल जाएगा तो anode पर aluminium के आयन बनेंगे और cathode पर हमें aluminium metal मिलेगा तो इसके बाद आपको इसमें कुछ भी नहीं पढ़ना है इसके बाद हमें चलना है directly aloes पर तो aloes हमें पढ़ना है इसके बाद तो aloes में आपको पढ़ना है सबसे पहले aluminium के जो aloes हैं उसकी uses पढ़ने है और properties पढ़नी है ठीक है तो uses क्या है सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं uses of aluminium तो being a strong light and corrosion resistant metal it is used in alloys aluminium बहुती light होता है इसकी जो strength होती है वो बहुती high tensile strength होती है और resistant होता है corrosion मतलब इसकर corrosion नहीं होता है गंदा नहीं होता है यह ठीक है good conductor है heat का और organic acid से यह unaffected रहता है और बहुती इसका attractive appearance होता है और जो हमारे बरतन होते हैं ठीक है cooking utensils होते है kitchen के लिए उसको भी उनको भी बनाने के लिए जो है aluminium का use किया जाता है construction work में use किया जाता है इसका ठीक है यहाँ पर हम देख सकते है aluminium जो है highly malleable है तो हम इसको thin foils में भी यूज कर सकते हैं जिसमें आप school में lunch ले जाते हैं न रैप करके तो वो भी aluminium ही होता है ठीक है और paint करने के लिए electric या पर telegraphic जो poles है उसके लिए भी हम aluminium के use करते हैं तो यहाँ पर जो है काफी सारे usage जो है होता है फिर यह excellent reflector है light का तो mirrors बनाने के लिए भी यूज होता है फिर good conductor है electricity का cables power transmission उसके लिए भी यूज होता है और aluminium जो है वो unaffected रहता है seawater से तो इसलिए जो ships है वो भी alloys of aluminium से बनाए जाते हैं फिर यहाँ पर और काफी सारे प्रोसेसर वो आप देख सकते हैं ठीक है next हमें चलना है alloys of aluminium पर ठीक है तो अब हम चलते हैं alloys पर तो alloys में आपको सिर्फ definition पढ़नी है और alloys of aluminium पढ़ने हैं तो alloys is a homogeneous mixture of two or more metals or of one or more metals with certain non-metallic elements तो alloys एक mixture होता है और वो भी homogeneous mixture होता है homogeneous mixture वो आपको मिक्चर होते हैं जिसमें हम जिसमें जो हमारे जो elements हैं जो हम mix कर रहे हैं वो properly soluble हो जाते हैं ठीक है इसमें हम differentiate नहीं कर पाते हैं कि इसके अंदर क्या है जैसे कि मैं पानी के अंदर अगर salt को मिला देता हूं तो वो क्या हो जाएंगे वो homogeneous mixture होगा ओके तो यहां पर alloy जो है वो तो से या फिर दो से ज्यादा metals का mixture होता है तो इसमें आपको definition पढ़नी है उसके बाद आपको alloy of aluminium पढ़ना है उसकी properties पढ़नी है ओके तो चलते हैं हम आगे ओके तो यहां पर हम देख सकते हैं aluminium तो aluminium के जो alloy है सबसे पहला है हमारा duralumin ठीक है duralumin और यहां पर composition कितनी है 95% इसके अंदर aluminium है 4% copper है 0.5% यहां पर magnesium है और 0.5% यहां पर manganese है properties क्या है यह बहुत ही light होता है but strong होता है बिल्कुल steel के तरह ठीक है second क्या है बहुत ही hard है और resistance है corrosion का मतलब इस पर corrosion नहीं लगेगा ठीक है फिर मतलब यह corrode नहीं होगा ठीक है फिर यह बहुत ही highly ductile है ductile क्या होता है जिसको हम wires में convert कर सकते हैं okay so use देख लेते हैं हम duralumin के तो duralumin जो है वो यूज होता है aircraft में ठीक है उनकी body's को बनाने के लिए बसिस की body's को बनाने के लिए tube trains light tools pressure cooker ठीक है तो उसमें जो हमारा alloy use होता है वो कौन सा होता है duralumin उसके बाद हम second वाला देखते हैं magnelium ठीक है हमें क्या देखना है magnelium तो इसमें 90 से 95% aluminum होता है और 10 से 5% जो है वो हमारा magnesium होता है properties क्या है रेजिस्ट करता है corrosion मतलब यह corrode नहीं होता है second बहुत ही light होता है और third बहुत ही strong होता है फिर यह use होता है aircraft में scientific instruments में metal mirrors में light tools में beams of balance में household appliances में फिर जो third वाला हमारा alloy है वो है L-nico ठीक है तो इसकी composition क्या है इसके अंदर aluminium है nickel है cobalt है और हमारे पास iron है then इसकी properties क्या है बहुत ही light है shiny है और यह भी corrode नहीं होता है मतलब resist करता है corrosion को और use होता है हमारा magnets के अंदर ओके तो friends आपका इस chapter में सिर्फ इतना ही स्लेवस में लिखा हुआ है आपको सिर्फ इतना ही पढ़ना है इससे ज्यादा आपको नहीं पढ़ना है so I hope आपको यह chapter अच्छे से समझ आया होगा और फिर मैं आपके लिए next जो है chapter लेकर आने वाला हूँ HCL ठीक है hydrogen chloride तो उसके लिए आप चैनल को subscribe कर लेना और ऐसे ही videos को share करते रहो और देखते रहो